हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार lab Assistant यानी प्रयोगशाला सहायक के लिए फिजिक्स, chemistry और rajasthan जीके की क्लासेस लेकर के आ रहा हूं। chemistry की क्लासेस के अंतर्गत हम लास्ट क्लास में p block के बारे में पढ़ रहे थे और p block के अंतर्गत हमने पहली क्लास में उसका जनरल इंट्रोडक्शन, उसकी प्राप्ति के बारे में, उसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बारे में, ये सब चीज़ें पढ़ चुके थे। कौन-कौन से एलिमेंट आते हैं, उनके परमाणु क्रमांक क्या है, यहाँ तक की बात है। फिर हमने बात करी थी परमाणु त्रिज्या, आयनाइजेशन एंथैल्पी, विद्युत ऋणात्मकता, विद्युत ऋणता यानी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, फिर आपके गलनांक और क्वथनांक के बारे में बात करी थी। लास्ट में हम बात कर रहे थे ऑक्सीकरण अवस्था के बारे में। ऑक्सीकरण अवस्था के अंदर मैंने जो है दो पॉइंट केवल आपको लिखाए थे, वो दोनों पॉइंट डिस्कस करूंगा मैं वापस से अब, और उसके बाद आगे बात करूंगा। सबसे पहले हमने डिस्कस करा था कि जो बोरॉन है वो छोटे आकार होने के कारण उसकी जो फर्स्ट थ्री आयनाइजेशन एंथैल्पीज है, यानी प्रथम तीन आयनाइजेशन एंथैल्पियों का जो योग है वो बहुत ज़्यादा होता है। बहुत ज़्यादा होने की वजह से जो बोरॉन है वो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं बना पाता है या प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में आने से उसे रोका जाता है, और साथ ही साथ वह सहसंयोजक यौगिक ही बनाए उसके लिए भी वो बाध्य कर देता है, उसका तीनों आयनाइजेशन एंथैल्पी का योग उच्च होने के कारण। एल्यूमिनियम की जो फर्स्ट थ्री आयनाइजेशन एंथैल्पी है उन तीनों का योग जब करते हैं तो वो कम आता है, और कम आ रहा है तो ऑब्वियस सी बात है वो A L plus three ion बना सकता है। अब जैसे जैसे हम वर्ग में नीचे आते हैं तो डी और एफ कक्षक जो होते हैं उनका जो परिरक्षण प्रभाव होता है वो तो क्या होता है दोस्तों, दुर्बल परिरक्षण प्रभाव होता है, लेकिन उसके कारण जो नीचे आने पर आपको पता है कि डी और एफ ब्लॉक में जब आप सॉरी p block के अंदर वर्ग में नीचे आ जाएंगे तो भाई बोरॉन और एल्यूमिनियम के बाद में गैलियम, इंडियम और थैलियम, इनके अंदर क्या हो जाता है फोर डी और आपका एफ, यानी कि एफ और फोर एफ डी, यानी कि आपका डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक जो है या डी कक्षक और एफ कक्षक जो है वो जुड़ते हैं। उनके जुड़ने से आपको मैंने ये बताया है कि नाभिकीय आवेश में वृद्धि होती है। नाभिकीय आवेश में वृद्धि होने के कारण यहाँ लेकिन क्या है कि आपको ये भी पता है लास्ट में केवल एक एक इलेक्ट्रॉन बचेगा पी में तो, और एन एस जैसे ही बनता है तो वो तो क्या होती है, एक अक्रिय गैस होती है। तो जो एक एन एस जो प्रभाव बता रहा है अपना, उस प्रभाव को ही हम कहते हैं अक्रिय प्रभाव, और उसी वजह से बंधन के लिए केवल और केवल पी कक्षक ही भाग ले पाता है। तो आप इस पूरी चीज़ को लिख लेंगे थ्योरी रूप में तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगी। वर्ग में, वर्ग में इसको थोड़ा छोटा करेंगे, वर्ग में नीचे डी व एफ कक्षकों के दुर्बल परिरक्षण प्रभाव के कारण बढ़ा हुआ नाभिकीय, बढ़ा हुआ नाभिकीय आवेश, बढ़ा हुआ नाभिकीय आवेश एन एस इलेक्ट्रॉनों को, इलेक्ट्रॉनों को मजबूती, मजबूती से बांधे रखता है, मजबूती से बांधे रखता है। और ये मजबूती जो है ये क्यों है? ये मजबूती इस वजह से होती है दोस्तों बेसिकली कि हम जब देखो वापस पीछे चलते हैं एक बार इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं, ये बेस जो आपका अक्रिय युग्म प्रभाव है ना वो है क्या, वो मैं समझाना चाहता हूँ। तो देखिए आप एक सेकेंड, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन गया कहाँ भाई, कल ही तो पढ़ाया है, ये रहा। देखो इसके अंदर आपको दिख रहा होगा, ये देखो टू पी वन है, थ्री पी वन है, फोर पी वन है, फाइव पी वन है, सिक्स पी वन है। तो जैसे ही ये p ब्लॉक का एक इलेक्ट्रॉन जाता है, आपको दिख रहा होगा कि ये पूरा का पूरा बैलेंस्ड हो जाता है, यानी कि फुल फील्ड बन रहा है। समझ में आ रही है बात? अब ये फुल फील्ड बन रहा है इस वजह से ये चाहता है कि जो बाहर के दो इलेक्ट्रॉन हैं, ये देखो two S two, three S two, four S two, five S two, six S two, ये दो इलेक्ट्रॉनों को मजबूती दे देता है। इनको मजबूती दे कौन रहा है? ये, ये जो आपका अक्रिय गैसें हैं इनकी वजह से। जैसे ही ये एक एक इलेक्ट्रॉन जाते हैं तो ये अक्रिय गैसों वाला जो इनका कॉन्फ़िगरेशन है वो इनको मजबूती दे रहा है। तो आप ये समझ सकते हैं कि आपसे अगर पूछा जाए कि भाई आपका जो जैसे ही ग्रुप में आप नीचे आते हैं तो बोरॉन और एल्यूमिनियम के अलावा जो एलिमेंट है वो एक और तीन, जो मैं आगे लिखवाने वाला हूं ना, एक और तीन आप लिखिए बांधे रखता है मजबूती से, और इसके ब्रैकेट में लिखो तो आपको और अच्छा क्लियर होगा, जो, जो अक्रिय अक्रिय इनर्ट पेयर इफेक्ट है ये, अक्रिय युग्म प्रभाव, अक्रिय युग्म प्रभाव के लिए उत्तरदायी है। समझ में आ गई बात? तो जो ये हमारा बेसिकली कहने का मतलब है, जैसे ही आप वर्ग में नीचे आए, डी और एफ कक्षक उसके अंदर जुड़ते हैं, उनके जुड़ने से नाभिकीय आवेश बढ़ता है, मैंने आपको बता दिया प्लस अठारह और प्लस बत्तीस हो जाता है। तो वो जो हो रहा है उस वजह से, उस नाभिकीय आवेश के कारण जो हमारा एक इलेक्ट्रॉन है बाहर वाला, उसको मजबूती से हट, उसको तो हटाने में दिक्कत नहीं है, लेकिन जैसे उस दो इलेक्ट्रॉन जो एन एस वाले हैं उनको मजबूती से बांधे रखता है, और उनको मजबूती से बांधे रखने के कारण जो यहाँ ये प्रभाव उत्पन्न हो रहा है, उनको मजबूती से बांध के रखने का ये प्रभाव ही हमारा अक्रिय युग्म प्रभाव कहलाता है। और ये जो इलेक्ट्रॉन है ये अक्रिय युग्म के लिए क्या होते हैं, प्रभावी होते हैं या प्रभाव के लिए उसके उत्तरदायी है। तो उस कारण से जो है ये क्या चाहता है कि केवल और केवल जो बाहर का एक इलेक्ट्रॉन है पी वाला वो ही भाग ले, ये एन एस वाले इलेक्ट्रॉन भाग नहीं ले। तो आप लिखेंगे जिसके कारण बंधन में केवल, जिसके कारण बंधन में केवल पी कक्षक भाग लेते हैं। ठीक है, यथार्थ यानी इसका मतलब यथार्थ गैलियम, इंडियम व थैलियम में प्लस वन तथा प्लस थ्री दोनों ऑक्सीडेशन स्टेट या ऑक्सीकरण अवस्था होती है। ठीक है, और यहाँ स्टार डाल के लिखेंगे वर्ग में, वर्ग में नीचे जाने पर, वर्ग में नीचे जाने पर प्लस वन ऑक्सीकरण अवस्था यानी ऑक्सीडेशन स्टेट का स्थायित्व यानी स्टेबिलिटी, स्थायित्व बढ़ता जाता है। ठीक है, वर्ग में जब आप नीचे जाते हो तो अगर आपसे पूछा जाए कि तेरह नंबर का जो वर्ग है उसमें कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट का स्थायित्व बढ़ता जाएगा, तो प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट का स्थायित्व नीचे आने पर बढ़ता जाएगा। तो आप इसका ऑर्डर भी लिख लेंगे। सबसे ज़्यादा कौन स्टेबल है प्लस थ्री में? थैलियम, फिर आपका इंडियम, फिर आपका गैलियम और फिर आपका एल्यूमिनियम। और आपको पता ही है बोरोन तो प्लस थ्री तक जाता ही नहीं है, तो वो प्लस थ्री तक नहीं जाता, उसका रीजन क्या है? तो उसकी जो प्रथम तीन आयनाइजेशन एंथैल्पी है उनका योग जो है वो बहुत उच्च होता है, इस वजह से वो प्लस थ्री तक नहीं जा पाता और सहसंयोजक यौगिक बनाने के लिए भी वो बाध्य होता है। तो बोरॉन की बात हो गई, एल्यूमिनियम की बात हो गई, गैलियम, इंडियम, थैलियम की बात हो गई और फिर इनके एक प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट के स्थायित्व की भी बात हो गई। ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं प्लस थ्री के लिए। तो आप लिखेंगे प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट प्रकृति में यानी नेचर में उच्च हाई ऑक्सीकारक है। कैसी है? ऑक्सीकारक, ऑक्सीकारक है। ठीक है, तो प्लस थ्री जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो अगर हम नेचर के अंदर देखते हैं तो बहुत ज़्यादा ऑक्सीकारक है, ऑक्सीडेशन की तरह ये ज़्यादा ऑक्सीडेशन ऑक्सीडेंट की तरह काम करती है। समझ में आ गई बात? इन तत्वों ऑक्सीकारक है, आगे लिखेंगे इन तत्वों, इन तत्वों के त्रिसंयोजी, त्रिसंयोजी अवस्था में, त्रिसंयोजी अवस्था में अणुओं में, अणुओं में केंद्रीय परमाणु यानी सेंट्रल एटम, केंद्रीय परमाणु में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं। कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? छह इलेक्ट्रॉन होते हैं। ऐसे इलेक्ट्रॉन न्यून अणु, इलेक्ट्रॉन न्यून अणु यानी कि कम इलेक्ट्रॉन वाले अष्टक अष्टक पूर्ण करने के लिए, अष्टक पूर्ण करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन युग्म, वन इलेक्ट्रॉन पेयर ग्रहण कर लुईस ग्रहण कर लुईस अम्ल के समान व्यवहार करते हैं। ठीक है, तो देखो भाई प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट प्रकृति में ज़्यादा कैसी होती है, ऑक्सीडेंट की तरह होती है, यानी ऑक्सीकारक होती है। अब इन तत्वों के जो त्रिसंयोजी अवस्था में, यानी तीन ऑक्सी, मतलब भाई प्लस थ्री का ऑक्सीडेशन स्टेट का मतलब क्या है, तीन संयोजकता वो रिप्रेजेंट करेगा। तो तीन संयोजी अवस्था में अणु का, जब तीन संयोजी अवस्था वाला हमने स्ट्रक्चर बनाया तो जो केंद्रीय परमाणु हुआ उसका, उस केंद्रीय परमाणु के पास में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब छह इलेक्ट्रॉन है अगर उसके पास में, तो वो क्या है, इलेक्ट्रॉन न्यून है। ये तो छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आपने पढ़ी होगी पहले। तो इलेक्ट्रॉन न्यून है यानी इलेक्ट्रॉन न्यून कब होता है, जब आठ से कम इलेक्ट्रॉन हो। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन न्यून है। अब उसको क्या करना है कि अष्टक पूर्ण करना है, यानी उसे अब आठ इलेक्ट्रॉन लाने हैं। तो उसे कितने इलेक्ट्रॉनों की ज़रूरत है, दो इलेक्ट्रॉनों की ज़रूरत है। और दो इलेक्ट्रॉन का मतलब है एक इलेक्ट्रॉन युग्म की। ठीक है, तो एक इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करेगा और जब कोई भी इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो हम उसे कहते हैं अम्ल या लुईस अम्ल। तो ये जो है फिर कैसे बिहेव करता है, लुईस अम्ल के समान व्यवहार करते हैं। समझ में आ गई बात। अब आगे लिखेंगे, व्यवहार करते हैं वर्ग में, वर्ग में नीचे जाने पर, वर्ग में नीचे जाने पर आकार में वृद्धि के कारण, आकार में वृद्धि हो रही है तो उसके कारण लुईस अम्लीय प्रवृत्ति, लुईस अम्लीय प्रवृत्ति कम होती है। ठीक है, तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है कि वर्ग में जैसे जैसे आप नीचे आ रहे हो तो आकार में क्या हो रहा है, स्ट्रक्चर यानी साइज में क्या हो रहा है, वृद्धि हो रही है। और साइज में वृद्धि होगी उसके कारण लुईस अम्लीय जो प्रवृत्ति थी वो डाउन होती जाती है। ठीक है, अब हम लिखेंगे आगे कि आपका जैसे एक हम एग्जाम्पल देखते हैं तो एक हमारा बी एफ थ्री है यानी कि बोरॉन फ्लोराइड। ठीक है, ये लो एफ, ये एफ, ये एफ, समझ में आ गई बात। अब इसके जो है बी एफ थ्री की रिएक्शन करवाते हैं या इसको जो है हम किसके साथ जोड़ रहे हैं, एन एच थ्री के साथ। नाइट्रोजन के पास में सात टोटल इसका परमाणु क्रमांक है। ठीक है, सात में से तीन, दो तो भाई इसके देखो इसका कष्ट कैसा होता है, दो और फिर आठ होते हैं ना अपने, तो दो तो जो है वो चले गए, बचे कितने बाहर, पाँच। पाँच में से तीन इसने हाइड्रोजन जोड़ लिए, बचे कितने, दो इलेक्ट्रॉन। तो ये रहा एक इलेक्ट्रॉन युग्म। ठीक है, इसको कह रहे हैं इलेक्ट्रॉन युग्म। एक इलेक्ट्रॉन युग्म का मतलब दो इलेक्ट्रॉन। अब ये क्या करेगा, इस एक इलेक्ट्रॉन युग्म को ज्वाइन करके इसका डायग्राम कुछ इस प्रकार से बन जाएगा। बी के ऊपर तो लग जाएगा एन एच थ्री और तीन जो एफ थे वो ऐसे नीचे लटकेंगे। समझ में आ गई बात, क्लियर है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये क्या कर रहा है, एक इलेक्ट्रॉन युग्म को ग्रहण कर रहा है। कौन, बी एफ थ्री। किससे ग्रहण कर रहा है, एन एच थ्री से। तो इन दोनों से जो यौगिक बनेगा वो कैसा होगा, तो वो यौगिक हो जाएगा उपसहसंयोजी। समझ में आ गई बात, उपसहसंयोजी यौगिक। क्लियर है आप लोगों के? ये इसको मैं थोड़ा सा, ठीक है। और उपसहसंयोजी यौगिक को देखो, जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है उस तरफ होता है एरो, जो देता है उस तरफ होती है पूंछ। समझ में आ गई बात। ये है हमारा एक एग्जाम्पल। ऐसे ही हमारा जो A L C L three है, एक और एग्जाम्पल देखते हैं। A L C L three aluminium chloride. ये जो है दोस्तों चतुष्फलकीय द्युलक बना करके स्थायी हो जाता है, ठीक है। ये ऊपर वाला हमने देखा कि B F three N H three के साथ में लेकर के दो इलेक्ट्रॉनों को लिया और स्थायी हो गया। ऐसे ही A L C L three जो है ये क्या करेगा, ये भी हमारा होता है चतुष्फलकीय, लेकिन ये जो है डाइमर बना करके अपना स्थायी हो जाता है। तो इसका जो डायग्राम बनेगा वो कुछ इस प्रकार का होता है। ये डायग्राम याद रखने हैं। ये direct A L C L three का डायग्राम बनाने का बोले तो आप इसका डाइमर बनाएंगे और वो इस प्रकार से बनता है, ठीक है। ये लो, ये लो, और ये जो एंगल है ये एंगल है वन वन एट डिग्री, ये सी एल और ये ऐसे जुड़ जाएगा। ये जो एंगल है ये सेवेंटी नाइन डिग्री एंगल है। ये लेंथ कितनी है तो ये है टू ट्वेंटी वन पिकोमीटर, ये पूछी जाती है ऐसे लेंथ। ये जो एंगल है ये कितना है एक सौ एक डिग्री, बाहर वाला एक सौ अठारह डिग्री, उसके सामने वाला उनासी डिग्री, ये है एक सौ एक डिग्री, ठीक है। और इधर और वापस इधर, इधर भी सी एल, इधर भी सी एल। ये जो डिस्टेंस है ये कितनी है दो सौ छः पिकोमीटर। समझ में आ गई बात। यहाँ क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ऐसा डायग्राम डायरेक्ट दे करके आपसे इन एंगलों की वैल्यू ए बी सी बना देगा, पूछेगा बताओ ए बी सी का ऑर्डर क्या है। तो सबसे बड़ा कौन है जो दो क्लोराइड के बीच एल्यूमिनियम के लिए बन रहा है, फिर अंदर बाहर वाला जो है वो बड़ा होता है एक सौ अठारह, फिर आपका क्लोराइड के ऊपर जो एंगल बनता है वो होता है एक सौ एक डिग्री, और फिर वापस से एल्यूमिनियम और दो क्लोराइडों के बीच बनेगा वो हो जाएगा उनासी डिग्री, ठीक है। और लेंथ कौन सी वाली बड़ी होती है, अंदर वाले एल्यूमिनियम क्लोराइड वाली या बाहर वाली एल्यूमिनियम क्लोराइड? तो अंदर वाली जो एल्यूमिनियम क्लोराइड की लेंथ है वो बड़ी होगी, उस बॉन्ड की लेंथ होती है दो सौ इक्कीस, और बाहर एल्यूमिनियम और क्लोराइड की जो लेंथ है वो, वो होती है दो सौ छः, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो तेरह नंबर का आपका समूह है पूरा का पूरा, उस समूह में बोरोन ही एक ऐसा है जो सहसंयोजक यौगिक बनाता है, क्योंकि इसका आकार कैसा होता है, छोटा होता है, ठीक है। और इस समूह के अन्य इसके अलावा जो भी आपके तत्व है वो सब आयनिक और सहसंयोजक दोनों प्रकार के यौगिक बनाते हैं, ठीक है। और इनकी रासायनिक अभिक्रियाएं भी हमें देखने को मिलती है, जैसे कि इनकी हेलोजनीकरण अभिक्रिया है, ऑक्सीकरण है, सल्फर के साथ है, नाइट्रोजन के साथ है, अम्ल के साथ है, क्षारों के साथ है। तो वर्ग तेरह के जो भी तत्व है उनकी अभिक्रियाएं आपको याद रखनी है कि किसके साथ में ये कैसी अभिक्रिया करते हैं, ठीक है। ये चीज़ आपको यहाँ नोट करनी है। तो आप लिखेंगे डायरेक्ट नाम दे करके, जैसे पहली अभिक्रिया मैं लिखवा रहा हूँ हेलोजनीकरण, यानी हेलोजन के साथ में हेलोजनीकरण।
ठीक है, अब हेलोजनीकरण के अंदर क्या हो जाएगा, तो इसके अंदर आपका two M plus three X two, X क्या है तो हेलोजन है, कोई भी फ्लोराइड, क्लोराइड, ब्रोमाइड, आयोडाइड, ये तो इससे बन जाएगा टू एम एक्स थ्री। समझ में आ गई बात। जहाँ पर मैं लिख देता हूँ यहाँ एम क्या है, तो एम है boron, aluminium, gallium, indium, thallium. समझ में आ गई बात, क्लियर है, ठीक है। और यहाँ एक बात याद रखना कि ये जो हमारा थैलियम है टी एल, ये यहाँ पर two T L X three देगा, साथ में टी एल एक्स भी देता है, भी देता है। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के। चलिए दूसरी अभिक्रिया इनकी, ये रिएक्शंस है जो डायरेक्ट आपको याद रखनी है। एक दूसरी रिएक्शन है ऑक्सीकरण। क्या? ऑक्सीकरण। ऑक्सीकरण की अभिक्रिया में बात करें तो ऑक्सीकरण के अंदर आ जाएगा आपके four M plus three O two, this gives to you two M two O two. ठीक है, इसका मतलब यहाँ पर भी आपको लिखना है एक इसके साथ में, बाकी एम का वैल्यू तो आपको पता चली गया, ये ये हो सकता है। यहाँ पर भी थैलियम जो है वो आपको टी एल टू ओ भी देता है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। लगभग थैलियम का हर जगह एक एक्सेप्शन मतलब आएगा ही आएगा। तीसरा आपका आ जाएगा सल्फर के साथ, भाई सल्फर के साथ में इसकी अभिक्रिया, तो सल्फर के साथ के लिए आप लिखेंगे two M plus three S, this gives to you M two S three. ठीक है, और यहाँ पर भी वही चीज़, ये जो थैलियम है ये हमारा क्या देगा, thallium sulphide T L S two. ठीक है, समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के, बी देता है। ठीक है, चलिए, और यहाँ आप याद रख सकते हैं नेक्स्ट आगे चल के नाइट्रोजन के साथ में। ठीक है, चलो चौथी अभिक्रिया आप लिखेंगे नाइट्रोजन के साथ में, यानी नाइट्रोजन के साथ। तो नाइट्रोजन के साथ में इनकी अभिक्रिया कैसी होगी उसके बारे में बात करते हैं। तो ये हमने लिया टू एम, इसकी हो जाएगी एन टू के साथ में रिएक्शन, तो ये क्या बनाएगा, ये बना देगा टू एम एन। समझ में आ गई बात, क्लियर है? चलिए, लेकिन यहाँ एक बात याद रखना कि बोरॉन और एल्यूमिनियम के साथ में जब अभिक्रिया होती है तो वो अभिक्रिया उच्च ताप पर होती है, ठीक है। यहाँ पर ये चीज़ आप याद रख सकते हैं कि एल्यूमिनियम सॉरी बोरॉन व एल्यूमिनियम हाई टेम्परेचर पर, ठीक। चलो, वैसे ये कोई इतना ज़्यादा बड़ा इशू है नहीं इतना, बस आपको तो रिएक्शन याद होनी चाहिए। जहाँ होगी इंपॉर्टेंट बात वो मैं और लिखवा दूंगा। अम्लों के साथ यानी एसिड्स के साथ में इनकी रिएक्शन क्या होगी, ठीक है। तो आप लिखेंगे टू एम प्लस, एसिड है तो एच प्लस ही लिखे डायरेक्ट, तो सिक्स एच प्लस, ये हमें क्या दे देगा, तो ये इसको ऑक्सीडेट करके प्लस थ्री में कन्वर्ट करेगा और साथ में आ जाएगा थ्री एच टू। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के साथ में? अरे क्लियर है, चलो। और यहाँ भी आप लिखेंगे कि जो थैलियम है ये इस अभिक्रिया में क्या कर देता है, टी एल प्लस आयन बनाता है। समझ में आ गई बात, यानी सभी तो प्लस थ्री बनाते हैं लेकिन थैलियम जो है वो प्लस वन बनाता है। क्लियर है? चलो नेक्स्ट फिफ्थ सिक्स्थ नंबर की, और ये है लास्ट आपकी सारों के साथ में। भाई अम्लों के साथ हुई है तो सारों के साथ क्यों रोकें, तो सार यानी बेसिस के साथ में इसकी रिएक्शन, ठीक है। चलिए, तो ये हो जाएगा two M plus two O H minus plus two H two O. जैसे ही अभिक्रिया करते हैं तो बन जाएगा two M two minus plus three H two. Clear है, समझ में आ गई बात, ठीक है। यहाँ पर ये याद रखना, ये जो बोरोन है ये बना देता है H three B O three, एक तो, ठीक है, ये याद रखना। जैसे पीछे थैलियम था वो थैलियम प्लस आयन बना रहा था, वैसे ही यहाँ पर बोरोन जो है वो H three B O three ion बना देता है, ठीक है।
चलिए अब दोस्तों ये था हमारी उनकी जो कुछ अभिक्रियाएं जिनका ऑक्सीडेशन स्टेट के साथ में हम लिंक कह सकते हैं, या ऑक्सीडेशन के साथ में इनकी क्रिया अभिक्रियाशीलता तत्वों की जो भी थी वो भी हमने कवर कर ली है। समझ में आ गई बात? तो ये हमारी इनकी जो अभिक्रियाशीलता थी वहाँ तक की बातें होती है कंप्लीट। ठीक है, चलिए अब बढ़ेंगे हम आगे। अब हम आगे बात करेंगे एल्यूमिनियम की जो अभिक्रियाशीलता है, यानी एल्यूमिनियम जो है उसकी कुछ रिएक्शंस है उनके बारे में। उसके बाद में हमारा ये टॉपिक जो है कंप्लीट हो जाएगा। फिर हम आगे बात करेंगे एक एक तत्व के कुछ इंपॉर्टेंट यौगिक के ऊपर। तो आप यहाँ लिख लीजिए एल्यूमिनियम की अभिक्रियाशीलता। ठीक है, किसके बारे में बात कर रहे हैं हम? एल्यूमिनियम की अभिक्रियाशीलता के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आपको बता दूं, एल्यूमिनियम जो है वो रासायनिक रूप से अगर हम देखें, केमिकली अगर हम देखें तो इसकी अभिक्रियाशीलता कम होती है। तो आप लिखेंगे यहीं पर शॉर्टकट में ही ऐसे ही देखिए, अभिक्रियाशीलता कम होती है क्योंकि इस पर इस पर अक्रिय ऑक्साइड अक्रिय ऑक्साइड की परत बन जाती है। ठीक है, ये पूछा जाता है कई बार कि एल्यूमिनियम जो है उसकी भाई जो अभिक्रियाशीलता है वो कम क्यों है, तो वो इसलिए कम है क्योंकि इसके ऊपर एक अक्रिय ऑक्साइड की परत बन जाती है उस वजह से। ठीक है, अब इसी के कारण इसके ऊपर परत बन रही है, इसी के कारण जो एल्यूमिनियम है वो सांद्र नाइट्रिक अम्ल के प्रति एकदम निष्क्रिय होता है। कैसा होता है? एकदम निष्क्रिय होता है। और अमलगमित एल्यूमिनियम जो तल है उसके ऊपर ऑक्साइड परत नहीं चढ़ती है। ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। तो आप ये याद रख सकते हैं आगे और क्या कि एक तो ये लिखिए एल्यूमिनियम सांद्र नाइट्रिक अम्ल के प्रति निष्क्रिय है, ठीक है, इनर्ट है, एक तरह से निष्क्रिय है। और नेक्स्ट आप लिखेंगे अमलगमित, जैसे सोडियम और पोटेशियम को मिट्टी के तेल में रखा जाता है, वैसे ही एल्यूमिनियम के ऊपर अगर हम अमलगमित एल्यूमिनियम परत, इसके ऊपर डायरेक्ट लिख लेते हैं, देखो अमलगमित एल्यूमिनियम पर ऑक्साइड की परत परत नहीं चढ़ती है, ठीक है। तो एल्यूमिनियम जो है वो अगर अमलगमित है तो उसके ऊपर जो है कोई आपके क्या नहीं होगी, परत जो ऑक्साइड की परत है वो नहीं चढ़ेगी। और अमलगमित एल्यूमिनियम जो है वो कमरे के ताप पर शीघ्रता से वायुमंडल की जो आपकी ऑक्सीजन है और जल है उसके द्वारा ये ऑक्सीकृत भी हो जाता है। तो अमलगमित एल्यूमिनियम के लिए शॉर्टकट में ही आप यहाँ लिखेंगे, ये शॉर्ट नोट्स के रूप में है कि भाई वायुमंडल की ऑक्सीजन तथा जल यानी एच टू ओ द्वारा ऑक्सीकृत क्या हो जाता है, ऑक्सीकृत, ऑक्सीकृत हो जाते हैं, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। साथ ही साथ आप एक बात और याद रखेंगे कि एल्यूमिनियम जो है वो खनिज अम्ल हो चाहे जलीय क्षार हो, उनमें ये घुल जाता है, ठीक है। और एल्यूमिनियम उभयधर्मी गुण दर्शाता है, ये चीज़ आप यहाँ लिखिए, एल्यूमिनियम उभयधर्मी गुण दर्शाता है, ठीक है। ये चीज़ आप जरूर लिखिएगा। साथ ही साथ एल्यूमिनियम अगर HCl के साथ में रिएक्शन कर रहा है तो हाइड्रोजन गैस निष्कासित करेगा, यानी इसकी दो रिएक्शंस है उनको हम लिख लेंगे कि टू ए एल, एल्यूमिनियम तो सॉलिड है, उसकी जब अभिक्रिया HCl के साथ होगी और वो होगा कैसे, एक्वस फॉर्म में, ठीक है। एक्वस यानी कि हम कह सकते हैं तनु, ठीक। जैसे ही रिएक्शन करता है तो ये हमें दे देता है two A L plus three, ठीक है, और वो तो एक्वस में ही होगा, और इसके साथ में सिक्स सी एल माइनस ये भी एक्वस फॉर्म में होगा, और इसके साथ में थ्री हाइड्रोजन गैस हो जाएगी। क्लियर है। ऐसे ही जो एल्यूमिनियम है आपका, वो जब किसके साथ में, sodium hydroxide N A O H के साथ में रिएक्शन करता है, तब ये क्या देता है, तो तब सॉरी एक मिनट, इसके साथ में यहाँ आ जाएगा आपका वाटर भी तो लेना पड़ेगा, ये लिक्विड फॉर्म में, तो ये हमें रिएक्शन में क्या देता है, two N A plus bracket aluminium O H whole four की पावर माइनस वन। ये पूरा याद रखना, N A plus A L O H four की पावर माइनस वन, और ये होगा एक्वस फॉर्म में प्लस थ्री एच टू और आ जाएगी गैस। समझ में आ गई बात। ये जो आपका बना है इसे हम क्या कहते हैं, तो ये मैं यहाँ लिखवा देता हूँ। इसे हम कहेंगे sodium, sodium tetra hydroxo, sodium tetra hydroxo aluminate, aluminate, ठीक है। और एल्यूमिनियम जो है यहाँ थर्ड ऑक्सीडेशन स्टेट में है, यानी प्लस थ्री में है, ठीक है। ये इसका नाम है। अब यहाँ से क्वेश्चन ऐसा बनता है कि भाई एल्यूमिनियम की जलीय क्षार के साथ में अभिक्रिया हो गई तो जो बनेगा वो ये बन रहा है, ऐसा दे देगा वो N A plus A L O H whole B की पावर माइनस वन, तो ये बी की वैल्यू क्या है बताइए, तो चार है। ऐसा क्वेश्चन यहाँ बनाया जाता है। तो ये एल्यूमिनियम के जो है कि अभिक्रियाशीलता थी वो कंप्लीट हो जाती है। अब हम अगली वीडियो के अंदर बात करेंगे बोरॉन के जो यौगिक है उनके बारे में, जैसे बोरेक्स है आपका, और इसके अलावा भी जो मैंने आपको बताए थे उन सभी अलग-अलग यौगिकों के बारे में, जैसे कि हमारे जो है इनके भौतिक गुण क्या है, बोरेक्स जो है वो खनिजों में कैसे प्राप्त होता है, पोटेशियम टेट्राफ्लोरोबोरेट होता है उसके बारे में बात करेंगे, उसके साथ में बोरेक्स बनाने की विधि क्या है, बोरिक अम्ल क्या होता है, उसके बाद में डाइबोरेन क्या होता है, बोरोन हाइड्राइड क्या होता है, इन सभी के बारे में बात करेंगे। और फिर हम बात करेंगे चौदह नंबर के ग्रुप के बारे में, क्योंकि तेरह नंबर ग्रुप अभी तो पूरा होगा, फिर चौदह आएगा, फिर पंद्रह, फिर सोलह, फिर सत्रह, फिर अठारह, फिर उन्नीस, सॉरी अठारह कंप्लीट, ठीक है। तो इतने ग्रुप अभी तो हैं टोटल छः, उसमें से एक ग्रुप जो है हमारा कल कंप्लीट हो जाएगा। धन्यवाद, आप सभी लोगों का प्यार इसी तरह बनाए रखिएगा। Love you all of you and take care, thank you.